स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज की Online Classes में। आ, फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉपर्स स्ट्रेटजी के बारे में SBI PO pre 2017 के लिए। तो SBI PO pre 2017 के लिए, आ, टॉपर्स की स्ट्रेटजी क्या थी, आ, क्या रही है लास्ट ईयर, आ, उसके फीडबैक पर यह पूरा आधारित है ये पूरा वीडियो। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, आप ध्यान से देखें और इन चीज़ों को आप अप्लाई करें, आ, रियल एग्जाम में डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आ, लेकिन शुरुआत करने से पहले यहाँ मैं इस ऐप के बारे में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा। यदि आप मोबाइल से स्टडी करना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री में स्टडी करना चाहते हैं, ट्रैवल करते समय स्टडी करना चाहते हैं, तो इस गूगल प्ले से इस मोबाइल ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें। इसका नाम है ग्रेड अप। इस पर बहुत सारे मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, आप नोट्स यहाँ से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, सारे एग्जाम्स के नोटिफिकेशंस यहाँ पर आपको मिलते हैं। ये एक स्टूडेंट कम्युनिटी है, ये एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है, तो यहाँ पर आप अपने डाउट्स वगैरह भी क्लियर कर सकते हैं। तो एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही यूजफुल ऐप है, इसका नाम है ग्रेड अप। इसको आप ज़रूर डाउनलोड करें और इसके थ्रू अपनी तैयारी शुरू करें। तो चलिए, अ, शुरुआत करते हैं SBI PO pre के बारे में। देखिए, SBI PO, अ, Pre, अ, जो होगा उसमें आपके 100 क्वेश्चंस होंगे और 100 में, अ, 35, 35 और 30 रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश के इस तरीके से क्वेश्चन होंगे। तो उसके लिए जो टाइम एलोकेशन है, जो टॉपर्स का ओपिनियन है, जो टॉपर्स ने किया है, उसके अकॉर्डिंग 22 मिनट आपको देना है मैथ्स के लिए, 22 मिनट आपको देना है रीजनिंग के लिए और 16 मिनट देना है आपको इंग्लिश के लिए। ये एक आइडियल टाइम एलोकेशन है जो कि पूरी तरीके से टॉपर्स के ओपिनियन पर आधारित है। आ, 22 मिनट में आपको 35 क्वेश्चन करने हैं रीजनिंग के, 22 मिनट में आपको मैथ्स के, आ, करने हैं 35 क्वेश्चन और 16 मिनट में आपको इंग्लिश के 30 क्वेश्चन करने हैं। तो ये एक बेसिक गाइडलाइन है, इसको आपको फॉलो करना है और आपको एक घंटे का कंपोजिट टाइम मिलेगा जिसमें आप अलग-अलग सेक्शंस पर जा सकते हैं और उनको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको आप किस तरीके से करें क्रैक करने के लिए और SBI PO pre और मेंस और फाइनली निकलने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो मैं आपको अभी बताऊंगा। देखिए, SBI PO pre में, आ, जो आपका 60 मिनट का टाइम है, जो आपका एक घंटे का टाइम है, उसको आप दो राउंड में डिवाइड करिए, first round and second round. ठीक है, तो फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट राउंड जो होगा आपका वो 40 मिनट का होगा। ठीक है, फर्स्ट राउंड जो होगा वो 40 मिनट का होगा, यहाँ लिखा हुआ है। और 40 मिनट में आपको 45 क्वेश्चन करने हैं। वो क्वेश्चन 100 में से 45 ऐसे क्वेश्चन जिनके बारे में आप 100% श्योर हैं। ठीक है, सभी सब्जेक्ट, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ऑल सेक्शंस, तो सभी सेक्शंस के आपको 45 क्वेश्चन 100% एक्यूरेसी के साथ करने हैं।
और यदि आप रेगुलरली प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, मॉक टेस्ट कर रहे हैं, अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप आराम से 100 में से 45 क्वेश्चन सभी सब्जेक्ट्स के 40 मिनट में कर सकते हैं। लेकिन इनमें शर्त एक ही है कि ये 100% एक्यूरेट होने चाहिए आपके, ठीक है। ये मैं आपको टॉपर्स की ओपिनियन बता रहा हूँ, टॉपर्स का जो फीडबैक मेरे पास आया है उसके अकॉर्डिंग ये मैं बता रहा हूँ आपको। और इसमें आप जो 45 क्वेश्चन करेंगे वो इस तरीके से कर सकते हैं, 16 मैथ के, 16 रीजनिंग के और 13 क्वेश्चन आप इंग्लिश के। तो इस तरीके से 45 क्वेश्चन आपको करने हैं 100% एक्यूरेसी के साथ 40 मिनट में फर्स्ट राउंड में। तो एक तो स्टडी ये है, और आपका जो सेकंड राउंड होगा उसमें आप, आपको फिर से आना है सारे क्वेश्चंस पर, और सेकंड राउंड का जो टाइम है वो 20 मिनट होगा, और 20 मिनट में आपको 15 वो क्वेश्चन करने हैं जिनके बारे में आप ऑलमोस्ट श्योर हैं और आप कह सकते हैं कि 90% श्योर हैं। तो इसमें आप थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हैं और इस स्ट्रेटजी को आप अपनाते हैं तो आपका जो स्कोर होगा वो 55% प्लस होगा और आराम से आपका जो ओवरऑल कट ऑफ होता है वो आपका क्रैक हो जाएगा, निकल जाएगा। और सेक्शनल कट ऑफ आपका 21, 20 और 14 आएगा। अगर इस स्ट्रेटजी को आप फॉलो करते हैं तो रीजनिंग में 21, मैथ में 20 और इंग्लिश में 14 आएगा, जिससे आपका सेक्शनल कट ऑफ निकल जाएगा। तो इस तरीके से आपका ओवरऑल कट ऑफ और सेक्शनल कट ऑफ दोनों आपके क्लियर हो जाएंगे। ये बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटजी है और इसको आप कॉन्फिडेंटली आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। How to approach English section. English एक बहुत बड़ा हेडेक होता है स्टूडेंट्स के लिए, तो इंग्लिश को किस तरीके से अप्रोच करना है, उसका करेक्ट सीक्वेंस क्या होता है, देखिए ये एक बहुत क्रूशियल पॉइंट है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसको 90% से ज़्यादा स्टूडेंट अवॉइड करते हैं। स्टूडेंट सबसे पहले रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को करते हैं, जो कि पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो होता है वो एसबीआई का, वो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव होता है, काफ़ी ट्रिकी होता है, काफ़ी टफ होता है, ठीक है। उसकी लैंग्वेज भी बहुत टेक्निकल होती है, तो उसको आपको अवॉइड करना है, उसको आपको सेकेंड राउंड में करना है बाद में, और उसको किस तरीके से करना है वो अभी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये है आपका आइडियल सीक्वेंस, आपको इस तरीके से करना है। इंग्लिश में स्पॉटिंग एरर पर सबसे पहले जाना है, सबसे पहले आपको स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि इसको आप आराम से हैंडल कर सकते हैं, इसमें एरर आपकी पता पड़ जाती है यदि आप अच्छी प्रैक्टिस करते हैं तो। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको डबल फिलर्स करना है, डबल या सिंगल फिलर्स। उसके बाद सेंटेंस इंप्रूवमेंट या वोकेबलरी का पार्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्लोज टेस्ट का पार्ट करना है। उसके बाद ऑड वन आउट जैसे आजकल आ रहे हैं लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित पैराजम्बल्स, वो आपको करना है। और उसके बाद सबसे बाद में आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना है, ठीक है। देखिए ये यदि इसमें आपकी 90% एक्यूरेसी है स्पॉटिंग एरर और डबल फिलर्स, तो इसी में आपके 10 से 12 नंबर आराम से आ सकते हैं 30 में से, और इस इन्हीं दोनों के बेस पर आपका जो सेक्शनल कट ऑफ है वो आराम से निकल सकता है। लेकिन इनमें भी आपको ट्राई करना है, लेकिन इनमें भी 100% एक्यूरेसी के साथ ही आपको ट्राई करना है। और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को आपको किस तरीके से अप्रोच करना है, देखिए, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को सेकंड राउंड में एक तो आपको करना है, और इसको करने के लिए यदि उसमें वोकेबलरी के क्वेश्चन दिए हैं और उन वोकेबलरी के आंसर के बारे में आप 100% श्योर हैं तभी आपको वोकेबलरी बेस्ड क्वेश्चन करना है। सबसे पहले रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के वोकेबलरी बेस्ड आपको क्वेश्चंस करना है। उसके बाद यदि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में फैक्चुअल क्वेश्चंस दिए हैं तो वो फैक्चुअल क्वेश्चन करना है। नॉर्मली फैक्चुअल क्वेश्चन होते नहीं है, लेकिन यदि फैक्चुअल क्वेश्चन है तो वो करना है आपको। और सबसे बाद में कंक्लूडिंग, जो कंक्लूजन पर जो आधारित क्वेश्चंस होते हैं, जिनको इन्फरेंस क्वेश्चंस कर, कहते हैं, उनको आपको करना है। अगर ये आते हैं आपको दोनों फैक्चुअल और इन्फरेंस, और टाइम आपके पास बचता है तो करना है आपको, अदरवाइज इनको छोड़ना है। नॉर्मली आपको वोकेबलरी बेस्ड क्वेश्चंस करना है, और वोकेबलरी बेस्ड क्वेश्चंस के लिए भी यदि टाइम मिलता है तो ही करना है, और यदि आप 100% श्योर हैं कि इसका आंसर यही होगा तभी करना है, अदरवाइज उसको आप छोड़ना है। तो ये एक बेस्ट स्ट्रेटजी रहेगी SBI PO pre 2017 को निकालने के लिए। ठीक है, व्हाट टू स्टडी। अब आपको स्टडी क्या करना है ये मैं आपको बताता हूं। देखिए, इस समय आपको ग्रामर की बुक्स ज़्यादा नहीं पढ़नी है, प्रैक्टिस पेपर्स आपको लगाना है और ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगाना है आपको, क्योंकि प्रैक्टिस पेपर्स में और ऑनलाइन मॉक टेस्ट में रियल क्वेश्चंस इंक्लूड किए जाते हैं। और ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज जब आप करते हैं तो उसको आप टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से करते हैं और एग्जाम लाइक कंडीशन में करते हैं, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस पेपर और ऑनलाइन मॉक टेस्ट पेपर आपको लगाने हैं। मिनिमम एक पर डे आपको लगाना है फुल लेंथ, और एक आपको सेक्शनल डेली लगाना है सारे सब्जेक्ट्स का। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको डेफिनेटली करना चाहिए, इससे आपको एक बहुत अच्छा आइडिया लग जाएगा। हालांकि काफ़ी हद तक जो, जो सिलेबस है वो चेंज हो गया है, जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है, लेकिन इससे definitely previous year question paper से आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा आइडिया मिलता है। देखिए, इंग्लिश सेक्शन से डर को निकालने के लिए जो सबसे, सबसे अच्छा जो तरीका है वो है हिंदू एडिटोरियल्स को पढ़ना, हिंदू न्यूज़पेपर को पढ़ना, क्योंकि इसमें वोकेबलरी बहुत अच्छी आती है और इसके थ्रू आप पैराजम्बल्स और क्लोज टेस्ट और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पर भी आप अपनी अच्छी पकड़ बना सकते हैं, और at the same time spotting error के भी अच्छी आप कर सकते हैं हिंदू एडिटोरियल के थ्रू। तो हिंदू एडिटोरियल पढ़ना कॉम्प्रिहेंशन के साथ बहुत ही ज़रूरी है वोकेबलरी डेवलप करने के लिए और इंग्लिश लैंग्वेज पर अच्छी पकड़ बनाने के लिए। और जब आप प्रैक्टिस पेपर करें और ऑनलाइन मॉक टेस्ट करें तो माइक्रो एनालिसिस करना जरूरी है आपकी परफॉर्मेंस का। माइक्रो एनालिसिस का मतलब है कि आपने कितने टाइम में कितने क्वेश्चन किए और कितना आपको और करने की ज़रूरत है, कितने आपके सही हो रहे हैं, कितने आपके गलत हो रहे हैं, क्या आपके वीक पॉइंट है, क्या आपके प्लस पॉइंट है, ये आपको एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है हर प्रैक्टिस टेस्ट के बाद। ठीक है, solve practice paper with time management. Time management के साथ करना है। ऑनलाइन में तो टाइम मैनेजमेंट के साथ ही आपको करना होता है, लेकिन यदि आप मैनुअली कर रहे हैं तो उनको भी आप टाइम मैनेजमेंट के साथ ही करिए, जैसा मैंने अभी आपको इस वीडियो में बताया है। और इंग्लिश एडवांटेज चैनल है जो आप अभी देख रहे हैं, इसके आप सारे वीडियो देखें, क्योंकि इस पर आपको केवल एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट ही मिलेगा।
ये है ग्रेड अप ऐप, इसको आप डाउनलोड करें, ये पूरी तरीके से फ्री है और SBI PO का भी इसमें बहुत अच्छा कंटेंट है, तो इसको डेफिनेटली आप डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें और इसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन करें। ये बहुत ही अच्छा ऐप है। ये मेरे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक पर इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप में, और इंग्लिश एडवांटेज पेज को भी आप लाइक कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है और मेरा ईमेल आईडी है, इसके थ्रू आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? यदि अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इसको शेयर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे बताएंगे कैसा लगा आपको ये वीडियो। ठीक है, so thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.